हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर पढ़ेंगे क्रिया। क्रिया मतलब वर्ब, है ना? क्रिया की परिभाषा क्या होती है? जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का पता चले वे शब्द क्रिया कहलाती हैं। मतलब जिस, जिन शब्दों से हमें पता चले कि कार्य हो रहा है या कोई कार्य कर रहा है तो वो शब्द क्या कहलाते हैं? क्रिया कहलाते हैं। क्रिया का मूल रूप क्या होता है? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, जैसे खा, पी, पढ़, लिख, हंस, रो, उठ, बैठ आदि। इनमें ना प्रत्यय जोड़कर अन्य क्रियाएं बनती हैं, जैसे खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, हंसना, रोना, उठना आदि। क्लियर हो गया आप लोगों को? क्रिया के भेद, क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। कितने भेद होते हैं क्रिया के? दो, अकर्मक और सकर्मक। अकर्मक क्रिया क्या होती है? ऐसी क्रिया जिसके कार्य का फल कर्ता पे पड़े, यानी कि सब्जेक्ट पे पड़े, अर्थात जिसमें कर्म नहीं होता या कर्म की जरूरत नहीं पड़ती, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे हेमंत हंसता है, पक्षी उड़ते हैं। सकर्मक क्रिया ऐसी क्रिया जिसके कार्य का फल सीधा कर्म पे पड़ता है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे अनुभव ने गुब्बारे खरीदे, तो यहाँ गुब्बारे क्या है? यहाँ गुब्बारे कर्म है और उसका आ, उस और क्रिया का फल किस पे पड़ रहा है? गुब्बारों पे। ठीक है, क्या खरीदे? गुब्बारे। अंकिता जूस पीती है, तो यहाँ पे जूस क्या है? यहाँ पे जूस कर्म है और पीना क्या है यहाँ पे? क्रिया। ठीक है, तो इसका आ, कर, आ, इसका फल किस पे पड़ रहा है? जूस पे। ठीक है, अंकिता जूस पीती है। अभ्यास कार्य देखते हैं आप। निम्नलिखित वाक्यों में उचित क्रिया शब्द लिखिए। मोदी जी ने संपूर्ण देश में सफाई अभियान डैश बनाया या चलाया? आंसर is चलाया। सोमवार को हम ताजमहल देखने डैश जाएंगे या जा चुके? आंसर is जाएंगे। विराट कोहली ने दो, दो चौके डैश बनाए या लगाए? आंसर is लगाए। रचना बहुत डैश है, बोलती उठती? आंसर is बोलती। हमें वृक्ष नहीं डैश चाहिए, लगाने काटने? तो आंसर is काटने। ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को। नीचे लिखे शब्दों में क्रिया और कर्म का उचित मेल करिए। सूरज, सूरज का क्या होगा आंसर? निकलना। फूल, फूल का आंसर खिलना। वर्षा का आंसर होना। गेहूं, गेहूं का आंसर उगाना। क्या है इसका आंसर? उगाना। कपड़े सिलना, गाना सुनाना, नृत्य करना। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा क्रिया। इसको आप अच्छे से रीड करके लर्न करना। And stay home, stay safe. Okay, bye.